नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ madhuri kalal. देश का सवाल लेकर आई हूं, कहूंगी desh ko jawab do. आज हिंदुस्तान पूछ रहा है कि ममता दीदी के पुराने साथी उन्हें एक एक करके क्यों छोड़ते जा रहे हैं? क्यों ममता दीदी का कुनबा चुनाव से पहले बिखरता जा रहा है? क्यों ममता दीदी अपने कुनबे को संभाल नहीं पा रही? क्या टीएमसी में बगावत बंगाल में टीएमसी की हार का संकेत है? desh ko jawab do ममता दीदी। क्या बंगाल से जो आवाज उठ रही है 2 मई से दीदी गई, वो सही है? desh ko jawab do टीएमसी वालों। क्या बंगाल ने बवाल, तुष्टीकरण, भाई भतीजावाद की राजनीति को नकारने का मन बना लिया है? देश को जवाब दो कि बंगाल में चुनाव है तो बवाल भी है, सवाल भी है, और हमारा काम है सवाल उठाना। सवाल इसीलिए क्योंकि टीएमसी से टिकट मिलने के बाद भी और उसके विधायक पार्टी छोड़ते जा रहे हैं, आखिर क्यों? देश तो जवाब मांगेगा। सरला मुर्मू टीएमसी छोड़कर इतनी खुश हो गई कि रोने लगी। सोनाली गुहा भी बीजेपी में आकर गदगद हो रही हैं। तो आखिर ममता दीदी क्या अपनी ही पार्टी में तानाशाही चलाती है, जिससे टीएमसी के कद्दावर लोग भी परेशान हैं? इसीलिए ममता दीदी को सत्ता से बेदखल करने के लिए ममता की फौज बीजेपी के साथ आ गई। ममता दीदी, देश को जवाब तो देना पड़ेगा, वरना 2 मई को जनता आपको जवाब देगी। हम इस बहस को आगे बढ़ाएं। हमारी आज की बहस का सवाल सुन लीजिए कि ममता के साथी उन्हें एक एक करके क्यों छोड़ रहे हैं? यहां तक कि टिकट मिल गया, टिकट मिलने के बाद भी टीएमसी विधायक ने पार्टी क्यों छोड़ी? क्या बंगाल को अब ममता नहीं मोदी से उम्मीद है? desh ko jawab do कि क्या बंगाल ने हिंसा छोड़ विकास का रास्ता चुनना तय कर लिया है? और क्या 2 मई दीदी गई सच होने वाला? ये इसलिए पूछ रही हूं क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब तीसरी बार अपने कोलकाता के दौरे पर थे, बंगाल के दौरे पर थे, तो ब्रिगेड ग्राउंड में जो ब्रिगेड का जोश दिखा वो ये दिखा रहा था कि प्रधानमंत्री जिस शंखनाद की बात कर रहे थे वो हो चुका है। 2 मई दीदी गई, क्या ये सच होने वाला है? बहस करूंगी, मेहमानों से मिलवाऊंगी, रिपोर्ट पहले देखिए।
अब चाहे निर्वाचन की टिकट की इसमें कोई भी बात नहीं है, चाहे बीजेपी से मिले नहीं मिले, किंतु इस दल में नहीं रहना।
हमको बीजेपी से इनिशियल बात शुरू हो गया, अभी हम दीदी को एम्बेरस नहीं करना चाहते।
बंगाल में मां माटी मानुष की पसंद मोदी।
दीदी के सियासी दल में खिल रहा कमल, टीएमसी में भगदड़, कमल कमल बढ़ाए जा। मोदी बने बंग की आस, दीदी का कुनबा खल्लास।
भारत माता की जय, भारत माता की जय, जय श्री राम,
जय श्री राम का उद्घोष और मोदी मोदी की नारेबाजी बंगाल की फिजा का रुख बताने के लिए काफी है। शायद इस बात को टीएमसी के नेता भी समझ चुके हैं, तभी तो टीएमसी से टिकट मिलने के बावजूद सरला मुर्मू ने टीएमसी का साथ छोड़ दिया। उनके साथ टिकट कटने से नाराज सोनाली गुहा भी बीजेपी के खेमे में पहुंच गईं। ये दो नाम तो आज के हैं, इससे पहले मुकुल रॉय, शुभेंदु अधिकारी, सुशांत पॉल, दीपक हल्दर, राजीव बनर्जी, यश दास गुप्ता और हिरन चटर्जी जैसे नाम पहले ही दीदी की भाई भतीजावाद और तुष्टिकरण वाली राजनीति से अलग हो चुके हैं। लिस्ट इतनी ही नहीं और लंबी है, क्योंकि टीएमसी के दलदल में कमल खिलना शुरू हो चुका है और इसका उद्घोष पीएम मोदी ने कोलकाता के ब्रिगेड ग्राउंड में कर भी दिया है।
आपने बंगाल को विकास के बजाय बंटवारे की तरफ धकेला, इसलिए यहां कमल खिल रहा है।
दीदी का बिखरता कुनबा उनकी हार का संकेत दे रहा है, इसीलिए तो सोशल मीडिया पर 2 मई दीदी गई हैशटैग टॉप ट्रेंड कर रहा है। तो आज सवाल यही, मोदी बने बंग की आस, इसलिए दीदी का कुनबा हो रहा खल्लास। Desh ko jawab do.
सबसे अहम यह है कि इस बंग की जंग में हर दिन रोचक है। सोचिए कि जिस दिन अमित शाह ने पहली यहां पर रैली की, पहले दिन कहा था कि ममता दीदी चुनाव आते आते आप अकेली रह जाएंगी। 19 दिन के बाद जो वोट युद्ध शुरू हो रहा है उसकी बानगी देखिए। बीजेपी कह रही थी कि हम 5 साल से तैयारी कर रहे हैं, दीदी अपने आप को बेटी कहकर फिर वोट मांग रही है। अब ये मां माटी मानुष से बंगाल में हिंसा होती, उपद्रव होता सबने देखा, लेकिन क्या 2 मई को दीदी चली जाएंगी? क्या मोदी से लोगों को ज्यादा उम्मीद है? क्योंकि जो ब्रिगेड ग्राउंड की भीड़ थी वो तो कुछ और कहानी कह रही थी, लेकिन इसका जवाब सीधे ग्राउंड से दिलाऊंगी। बंग की इस जंग की सबसे बड़ी कवरेज zee hindustan पर आप देखेंगे, क्योंकि मेरे तमाम सहयोगी बंगाल की धरती पर मौजूद हैं, ग्राउंड जीरो पर मौजूद हैं और हम हवा हवाई बात नहीं करते, हम सीधे ग्राउंड जीरो की तस्वीर आपको दिखाते हैं। पहले मेहमानों से मिलवाती हूं, उसके बाद ग्राउंड जीरो पर जाऊंगी। आज इस डिबेट में मेरे साथ आनंद शंकर राजनीतिक विश्लेषक जुड़े रहेंगे, मेरे साथ दीपक झा जुड़े रहेंगे, प्रेम शुक्ला साहब मेरे साथ प्रवक्ता हैं बीजेपी से जुड़े रहेंगे और बादल देवनाथ जी नेता हैं टीएमसी के जुड़े रहेंगे। बादल जी बहुत बहुत स्वागत, प्रेम जी बहुत बहुत स्वागत। राजनीति की बात करूं आपके पास आऊं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है ग्राउंड की तस्वीर दिखाना।
प्रेम शुक्ला जी आपके पास आ रही हूं, लेकिन उससे पहले प्रत्युष मेरे साथ सियालदह से जुड़े हुए हैं, रमन मेरे साथ जुड़े हुए हैं नंदीग्राम से, और कोलकाता के उस जमीन से सरफराज सैफी मेरे सहयोगी जुड़े हुए हैं। सबसे पहले नंदीग्राम चलते हैं क्योंकि जो सबसे बड़ी लड़ाई है इस बंगाल के चुनाव की, रमन, सबसे बड़ी लड़ाई और सबसे अहम सीट नंदीग्राम, क्योंकि यहां दीदी वर्सेस दादा है। दीदी भवानीपुर छोड़कर नंदीग्राम आई यह कहकर कि नंदीग्राम से ही मैंने संघर्ष शुरू किया था। आज वहां की स्थिति समझाइए और यह बताइएगा कि क्या वहां पर मोदी जी के नाम का नारा लग रहा है या फिर दीदी का साथ अभी भी लोग देंगे?
देखिए माधुरी, बिल्कुल, और ये दीदी भवानीपुर छोड़ के नंदीग्राम गई है, लेकिन 2007 में वो नंदीग्राम छोड़कर भवानीपुर भी गई थी और बहुत सारे वादों के साथ यहाँ से गई थी और आज उन्होंने एक घर भी यहाँ पर ले लिया है नंदीग्राम में। कल वो बड़ी रैली यहाँ पर करने वाली है, तो एक जो पुराने सैनिक हैं उनके घर में उन्होंने रहने के लिए अपना बेस कैंप तैयार कर लिया। यानी उन्होंने कोशिश की है इस बात का जवाब देने की जो कि शुभेंदु अधिकारी ने कहा था कि दीदी बाहर की है, लेकिन बात जब सामने आती है, जब नंदीग्राम के आप अंदर के इलाकों में जाते हैं तो वहां से खबर छनकर बाहर आती है। और खबर यह है कि 2007 में दीदी वादा करके गई थी कि यहाँ पर सोने का कारखाना बनाऊंगी, ऐसा कारखाना बनाऊंगी कि नंदीग्राम के किसी भी बच्चे को बाहर नहीं जाना पड़ेगा नौकरी के तलाश में, रोजगार के तलाश में। सोने का कारखाना बना नहीं, लेकिन साथ ही साथ वो सड़क जो लेफ्ट ने बनवाई थी, गाँव पे जाने वाली वो पगडंडियां जो लाल मिट्टी डाल के बनवाई गई थी और दीदी वादा करके गई थी कि ये पक्की सड़कें बनाऊंगी, वो भी सड़कें आज भी लाल ही पगडंडी में बनी हुई है।
लेकिन आरोप लगा कि 2011 के बाद कभी शक्ल नहीं दिखाई, आरोप लगा कि 2011 के बाद कभी शक्ल नहीं दिखाई।
तो दीदी वापस तो आ रही है, लेकिन इस बार।
सवाल यह है कि टीएमसी के पार्टी के लोग लगातार टीएमसी को छोड़ क्यों रहे हैं?